मुर्गा बनाने जा रहे हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंट बनता है, तो चलिए देखते हैं किस तरीके से देसी मुर्गा बनाया जाता है। तो यहाँ पर हमने ये देसी मुर्गा ले लिया है। ये थोड़ा बड़े साइज़ का होता है तो इसके लेग पीस उसने काट दिए हैं थोड़े ऊपर से। और यहाँ पर हमने ये धनिया पाउडर दो टेबलस्पून, नमक है एक टीस्पून, हल्दी और लाल मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। ये दो प्याज हैं बारीक कटी हुई और ये काजू है एक टेबल स्पून, दो तेज़पत्ता, ये लौंगे हैं छः सात, चार पाँच हरी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े और एक बड़ी इलायची। यहाँ पर हमने ऑयल गरम कर लिया है, डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम गरम कर लें। और ये मीट हमारा एक किलो है, वन के जी। तो प्याज को हम इसमें गुलाबी कर लेंगे और फिर उसके बाद इसी में हम थोड़ा सा काजू को भी फ्राई कर लेंगे लास्ट में डाल के। और इस प्याज को हम काजू के साथ बाहर निकाल लेंगे। इसको हम पीस लेंगे बाद में जब ये ठंडी हो जाएगी। तो ये प्याज और काजू हमने निकाल लिए हैं और अब इसमें हम ये साबुत मसाले डाल देंगे और थोड़ा सा ये तड़क जाए उसके बाद हम इसमें जो है ये गोश्त डालेंगे, मतलब चिकन डालेंगे। और चिकन डाल के दो चार मिनट इसको अच्छे से हम भून लेंगे, कलर चेंज हो जाने तक की। तो ऑयल अपने हिसाब से रख लीजिएगा, वैसे डेढ़ से दो सौ ग्राम इसमें लग जाएगा। और ये अदरक, लहसुन और प्याज और थोड़े से काली मिर्च डाल के हमने इसका पेस्ट बनाया है, तो ये तीन चार चम्मच इसमें डाल चले जाएंगे। वैसे ज़्यादातर अदरक लहसुन का पेस्ट डालते हैं, लेकिन इसमें हमने प्याज भी डाला है, एक छोटी प्याज और अदरक लहसुन ले लें तो ये तीन चार टेबल स्पून पड़ जाएगा। और ये जो धनिया मिर्चा वगैरह है ये भी डाल देंगे इसमें, इसके साथ ये भी भुन जाएंगी। हल्दी से इसका कलर अच्छा आता है, काला नहीं पड़ता है, तो थोड़ी हल्दी ज़रूर डालें। और काजू अगर नहीं डालना चाहते तो ये सिंपल तरीके से भी बन जाता है, सिर्फ प्याज पीस के डाल दें इसमें। और ये दो चम्मच हमने दही डाल दिया इसमें। दही खट्टा वाला नहीं है, तो ये नॉर्मल दही है, हल्का जो होता है फ्रेश, तो ये डाल दिया इसमें हमने। और इसके साथ भी अच्छे से भून लेंगे ऑयल रिलीज़ होने तक की।
ये देखिए अच्छे से हमारा ये चिकन भुन रहा है। भुनाई कर लें इसकी, तभी ये अच्छा बनता है। थोड़ा सा ढक दिया हमने ऐसे ही। अभी इसको जल्दी हमें बनाना है तो हम इसमें थोड़ा सा सीटी लगाएंगे। पाँच मिनट इसको medium, slow to medium flame पर पका लेंगे। दो चार सीटी आ जाएंगी तो ये अच्छे से जल्दी से गल जाएगा, नहीं तो टाइम बहुत लगता है। तो इसीलिए हम कुकर में बना रहे हैं इसको। तो देसी मुर्गा थोड़ा सा टाइम लेता है गलने में। आप चाहें, आपके पास टाइम है तो आप ऐसे भी गला सकते हैं, लेकिन कुकर में थोड़ा सा अच्छा बनता है ज़्यादा। तो ये देखिए ऑयल रिलीज़ हो गया है और थोड़ा सा हमने इसमें पानी डाल दिया है, आधा कप। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है, बस इतने की इसमें सीटी अच्छे से बन जाएगी। एक सीटी आ जाए और उसके बाद इसको पाँच मिनट हम स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे और फिर फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो देखते हैं चिकन गल गया है कि नहीं। जी हाँ, चिकन गल गया है। तो बस अब फ्लेम को ऑन कर देंगे। और ये हमने जो पीस के रखा है काजू और प्याज का पेस्ट, इसको डाल देंगे इसमें और इसके साथ अच्छे से भूनेंगे। तो जो काजू होता है थोड़ा सा जब इसको हम भूनते हैं तो थोड़ा सा इसका चिकनाई कम हो जाती है, लेकिन बाद में फिर आ जाती है भूनने के बाद। थोड़ा सा पानी भी डाल दिया इसमें हमने ताकि ये वेस्ट ना हो। और अब इसकी अच्छे से हमें भुनाई करनी है स्लो टू मीडियम फ्लेम पर। और थोड़ा सा उछलता है तो अपने थोड़ा सा ढक ढक के कर लें इसको। वही इस टाइम जब इसमें बिल्कुल ऑयल रिलीज़ हो जाएगा, अच्छे से ये भून जाएगा, तभी हमारा तैयार होगा ये। तो इसमें ये एक टीस्पून हम लौंग इलायची जावित्री जायफल जो हमारा खुशबू का मसाला होता है ये डाल दिया हमने, ताकि साथ में इसके ये खुशबू भी रच बस जाएगी इसी में। तो दो चार मिनट ढक के फिर खोल के इसको इस तरीके से अच्छे से भूनना है। पाँच छः मिनट तो करीब लग जाएंगे इसमें अच्छे से भूनने में, बिल्कुल ऑयल रिलीज़ होने में। तो आप अपने हिसाब से भून लीजिएगा इसको, फ्लेम को कम ज़्यादा करके। तो ये देखिए बिल्कुल ये भुनने पे तैयार होने पे आ गया है। ये देखिए और अच्छे से इसमें बिल्कुल ऑयल छोड़ दिया है।
बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल ये अब रेडी होने वाला है। तो थोड़ा सा इसमें हम केवड़ा वाटर भी डालेंगे। एक टीस्पून के करीब हमने केवड़ा डाल दिया इसमें। और ये हमारा बिल्कुल भुन के तैयार हो रहा है। अगर आप चाहें तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे कलर थोड़ा अच्छा आता है, लाल कलर आता है। तो लेकिन हमने यहाँ पर नॉर्मली मिर्च यूज़ करी है। तो बस जितना आपको रखना हो आप उतना ही शोरबा इसमें लगा लें, बहुत ज़्यादा नहीं ना बहुत ज़्यादा कम। बस ये हमारा बिल्कुल तैयार है और पाँच मिनट के बाद इसको हम सर्व कर लेंगे। तो चिकनी और अच्छे से ऊपर आ जाएगी। तो ये देखिए हमारा बहुत ही मज़े का देसी मुर्गे का कौरमा बन के तैयार हो गया है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही मज़े का है। अगर आज की हमारी रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो एक बार लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिए हमारी रेसिपी को और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर अभी तक नहीं किया है। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह एक ऐसी ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़, अस्सलामुअलैकुम।